नमस्कार साथियों, उम्मीद करता हूँ आप सब बढ़िया होंगे, अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बेहतरीन चल रही होगी। आज हम बात करने वाले हैं हाइब्रिडाइजेशन के टॉपिक के बारे में और ये वाला टॉपिक कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक है। हाइब्रिडाइजेशन से रिलेटेड किसी भी एग्जाम में क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आता ही आता है, तो हम हाइब्रिडाइजेशन को अच्छी तरह से समझेंगे। इससे जो भी रिलेटेड कॉन्सेप्ट हैं बेसिक से लेके एडवांस तक चर्चा करेंगे और निश्चित ही आपको इस वीडियो को पूरा देखोगे तो निश्चित ही आपको फ़ायदा होगा। आपने शायद ऐसा वीडियो पहले कभी नहीं देखा होगा, ये मेरी गारंटी है। अगर आपने ये पूरा वीडियो देखोगे तो आप देखोगे यार इस तरीके से हमने कभी हाइब्रिडाइजेशन के बारे में चर्चा करी नहीं है। हमने तो सिर्फ थोड़ा सा बेसिक चीज़ें पढ़ी थी ग्यारहवीं बारहवीं की कि ये इस तरीके से हाइब्रिडाइजेशन होता है, बाकी ये क्या चीज़ बताई जा रही है आज एडवांस में। तो हम बेसिक से लेके एडवांस तक चर्चा करेंगे ताकि आपके हाइब्रिडाइजेशन से रिलेटेड जो भी आपके डाउट्स हो वो सारे क्लियर हो जाए आज। ओके, तो आ, कई बार जो अपन देखते हैं ना कि हाइब्रिडाइजेशन जो है आ, क्या चीज़ें बताता है, हाइब्रिडाइजेशन से शेप का पता चल जाता है। भाई साहब हाइब्रिडाइजेशन से शेप का कभी पता नहीं चलता है। हाइब्रिडाइजेशन से सिर्फ जो पता चलता है वो बॉन्डिंग का पता चलता है कि किस टाइप की बॉन्डिंग है, कितने इसमें बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन है, कितने नॉन बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन है, इसके बारे में जानकारी मिलती है किससे, हाइब्रिडाइजेशन से, संकरण से। शेप की अगर बात करें तो मैं कहूँ कि एस पी थ्री संकरण, एस पी थ्री संकरण सी एच फोर का भी एस पी थ्री संकरण होता है, तो उसमें तो चतुष्फल की ज्यामिति होती है, टेट्राहेड्रल होती है। एन एच थ्री में भी एस पी थ्री संकरण होता है, उसकी पिरामिडी शेप होती है भैया। और एच टू ओ में भी एस पी थ्री संकरण होता है, तो उसमें जो है भाई उसकी तो कोणीय शेप होती है, वी शेप होती है। तो अब कहाँ पे ही आप कहोगे कि संकरण से भैया किसी मालिक्यूल के शेप का पता चल रहा है, शेप का पता नहीं चल रहा है। अगर ऐसा कोई ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन आया कि क्या संकरण से किसी मालिक्यूल के शेप का पता चलता है, तो ये गलत आंसर होगा। अब बात करते हैं एडवांस में। ओके, संकरण एक काल्पनिक प्रक्रिया है, सिर्फ उस मालिक्यूल के बॉन्डिंग को समझने में काम आती है। और संकरण में क्या होता है, समान ऊर्जा के कक्षक आपस में मिलकर, समान ऊर्जा के कक्षक आपस में मिलकर उतने ही नए समान ऊर्जा और समान आकृति के ऑर्बिटल्स बनते हैं, कक्षक बनते हैं। ये प्रक्रिया जो है क्या कहलाती है, संकरण कहलाती है। अब हाइब्रिडाइजेशन के रूल्स क्या हैं, एक ही परमाणु के लगभग समान ऊर्जा के कक्षक मिश्रित होते हैं, है ना। एक ही परमाणु के लगभग समान ऊर्जा के कक्षक क्या होते हैं, ऑर्बिटल से क्या होते हैं, मिक्सअप होते हैं। उसमें सेंट्रल एटम का रोल होता है, ओके, केंद्रीय परमाणु का। संकरण में भाग लेने वाले कक्षकों के बराबर संकरित कक्षकों की संख्या बनती है। मालूम है आपको, एक एस और एक पी से दो एस पी बनते हैं, एक एस, एक एस और एक पी से दो एस पी, एक एस और दो पी से तीन एस पी टू, एक एस और तीन पी से चार एस पी थ्री। ये बेसिक चीजें हैं। संकरित कक्षक सदैव सिग्मा बॉन्ड बनाते हैं, याद रखना। हाइब्रिडाइजेशन जो संकरित ऑर्बिटल होते हैं वो हमेशा सिग्मा बॉन्ड बनाते हैं, पाई बॉन्ड का कोई रोल नहीं है। पाई बॉन्ड में हमेशा असंकरित कक्षक साइड वाइज या पार्श्ववर्ती अतिव्यापन करके बनाते हैं। तो ये एक क्वेश्चन बन रहा है। हाइब्रिड ऑर्बिटल का एक लोब बड़ा होता है, बड़ा लोब इस बात को प्रदर्शित करता है कि इस दिशा में इलेक्ट्रॉन पाए जाने की संभावना अधिक है। संकरित कक्षक बड़े लोब की साइड से ही बॉन्ड फॉर्मेशन करते हैं। ओके, एक और चीज़ इंपॉर्टेंट हमेशा, अब आप जो है संकरण को अगर ऐसे बताओगे कि भाई साहब संकरण जो है ये, ये है एसपी संकरण, sp2 संकरण, नई चीज़ है। तो संकरित अवस्था प्रदर्शित करने तो स्मॉल लेटर्स को काम में लेते हैं। तो एसपी संकरण को बताओगे तो भैया ये एसपी संकरण है, एसपी संकरण, sp2 ये sp2 संकरण, sp3 ये sp3 संकरण। तो स्मॉल लेटर्स का उपयोग किया जा रहा है यहाँ पर। मेरी बात समझ में आ गई आपको? तो ये चीज़ है। It is hypothetical concept which is used to explain the experimental result. चलिए अब कुछ एग्जाम्पल आ गए हैं भैया, ध्यान रखना। ग्यारहवीं बारहवीं का अगर मैटर लेके चलोगे तो उतना एडवांस में नॉलेज नहीं हो पाएगा। ग्यारहवीं में तो सिर्फ जो संकरण की बात करते हैं कि भाई साहब जो है हमने पढ़ा है कि बी सी एल टू और बी सी एल टू में बेरिलियम के ऊपर एस पी हाइब्रिडेशन, इस मॉलिक्यूल में एस पी हाइब्रिडेशन केंद्रीय परमाणु देखा जाता है। भाई साहब बी सी एल थ्री देख लिया हमने, इसमें एस पी टू संकरण। भाई साहब हमने सी एच फोर देख लिया, इस पर एस पी थ्री संकरण है। भाई साहब हमने पी सी एल फाइव देख लिया, इस पर एस पी थ्री डी संकरण है। भाई साहब हमने S P three D two संकरण की बात कर रहे हैं तो भाई साहब ये जो है एस एफ सिक्स में है। भाई साहब S P three D three संकरण की बात कर रहे हैं तो ये संकरण जो है I F seven में है। मोटे मोटे तौर पर ये चीज़ें बेसिक रहती है। और अगर बेसिक पढ़ना हो तो बेसिक के तो वीडियो मेरे बहुत सारे पढ़े हुए हैं ग्यारहवीं बारहवीं लेवल के, लेकिन हम बेसिक से एडवांस की बात करेंगे, एडवांस में बात करेंगे तभी जो है अपने जो है माइंड खुलेगा कि यार कॉन्फिडेंस आएगा कि इस तरीके से भी क्वेश्चन आ जाए तो भी कोई दिक्कत नहीं, हम जो है क्लियर कर लेंगे। ओके, अब देखिए आप लोन संकरण में क्या होता है भैया, sum of lone pair plus sigma bond. क्या याद रखोगे? Sum of lone pair plus sigma bond. Clear है? जैसे कि मैं कहूँ यहाँ पर कि यहाँ पर ये जो है सी एच फोर है, सी एच फोर, तो सी एच फोर में मुझे लोन पेयर दिख रहा है क्या? कोई लोन पेयर नहीं है कार्बन के पास, सेंट्रल एटम के पास। और भैया यहाँ पर जो है इनका योग चार आ रहा है। अब सिंपल कॉन्सेप्ट याद रखना, इनका योग अगर दो आए, दो आए तो कौन सा हाइब्रिडेशन होगा? हमेशा याद रखना बेटा, भैया दो आए तो कौन सा होगा? एसपी। अगर तीन आए तो एस पी टू, चार आए लोन पेयर बॉन्ड पेयर का सम है ना, lone pair plus bond pair का सम, ठीक है। दो आए तो एसपी, तीन आए तो एस पी थ्री, चार आए तो क्या कहोगे आप? एस पी थ्री, तीन आए तो S P two, S P three, चार आए तो पाँच आए तो आप कहोगे एस पी थ्री डी भाई साहब, छः आए तो कहोगे S P three D two, और सात आए तो क्या कहोगे? S P three D three. मोटे मोटे तौर पर अपनों ने ये हाइब्रिडाइजेशन के कॉन्सेप्ट निकाल लिया है कि sum lone pair bond pair. अब यहाँ पर लोन पेयर बॉन्ड पेयर का देखो सम कितना आ रहा है, मेरी बात सुनना, यहाँ पर सम जो आ रहा है वो आ रहा है चार, एक दो तीन और ये चार। कौन सा हाइब्रिडाइजेशन है बताओ, इसमें चार आ रहा एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन। क्लियर है? अब मैं कहूं कि भैया ये एच टू ओ है, ये एच ओ एच है, अब इसमें दो लोन पेयर हैं और दो बॉन्ड पेयर हैं, इनका सम कितना आ रहा है भैया, इनका सम आ रहा है भाई चार, तो इसमें भी कौन सा हो गया एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन है, दोनों में सेम हाइब्रिडाइजेशन है। अगर मैं कहूं कि एन एच थ्री है तो ये एन एच थ्री में जो है ये जो है चार आ रहा योग, एक लोन पेयर है, तीन बॉन्ड पेयर है, तो इस पर भी कौन सा हाइब्रिडाइजेशन है, एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन है। ये तो हो गई बेसिक चर्चा। ओके, क्लियर है, मेरी बात समझे हो? बी सी एल टू कितना योग आ रहा है भैया, दो आ रहा है, सिग्मा बॉन्ड ही दोनों, एस पी हाइब्रिडाइजेशन है। बी सी एल थ्री, ये बी सी एल थ्री तीन आ रहा योग भैया, एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन है। क्लियर है? अब एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन में मोटे मोटे तौर पर है ना, एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन में जो आपको शेप जो दिख रही है वो कैसी दिख रही है, एच टू ओ की तो कोणी शेप है, एन एच थ्री की पिरामिडी शेप है और सी एच फोर की जो है चतुष्फल की शेप है। अलग अलग है तो एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन ही। लेकिन यदि सभी बंध मॉलिक्यूल अगर सममित कंडीशन में हो, सिमेट्रिकल पोजीशन में हो, सभी सिग्मा बॉन्ड है, उसके पास लोन पेयर नहीं है, तो उस कंडीशन में मोटे मोटे तौर पर आप जो है उसका शेप बता सकते हो कि सभी सिग्मा बॉन्ड है। जैसे कि बी सी एल टू की बात करूं मैं, ये बी सी एल टू दोनों बॉन्ड सिग्मा है, कोई पाई बॉन्ड नहीं है, तो उस कंडीशन में S P to S P संकरण में क्या कहोगे कि भैया इसकी रेखीय आकृति होगी, लीनियर शेप होगा। अगर बी सी एल थ्री की बात करूं, बी सी एल थ्री और बी सी एल थ्री में एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन है, इसकी समतल त्रिकोणीय शेप होगी, है ना, समतल त्रिकोणीय शेप होगी, ट्राइगोनल प्लेनर इसकी शेप होगी। अगर ये कहूं कि सी एच फोर है, मोटे मोटे तौर पर याद रखना, इसमें सभी जो है सिग्मा बॉन्ड है, कोई लोन पेयर नहीं है, तो इसकी आकृति कैसी है, चतुष्फल की है। मेरी बात समझ रहे हो आप? ऐसे ही एडवांस में और चलते हैं। अगर मैं कहूं कि भाई साहब पी सी एल फाइव की शेप कैसी है, तो ये पी है, ये सी एल है, ये सी एल है, ये सी एल है और ये सी एल है और ये सी एल है। कैसी शेप है भैया पी सी एल फाइव की? त्रिकोणीय द्विपिरामिडीय, ट्राइगोनल बाई पिरामिडल इसकी शेप है, ट्राइगोनल बाई पिरामिडल इसकी शेप होगी, ट्राइगोनल बाई पिरामिडल इसकी शेप होगी। ट्राइगोनल बाई पिरामिडल लीनियर में तो कुछ नहीं है कि भैया ये रेखीय है, सेंट्रल एटम यहाँ पर बैठा हुआ है, इस जगह पे बैठा हुआ है सेंट्रल एटम, और दो एटम यहाँ पर है, तो ये रेखीय हो गई, ये समतल त्रिकोणीय शेप हो गई। ये वाली शेप जो है ये अगर चतुष्फल की शेप करें तो ये है टेट्राहेड्रल शेप, ये है, ये हो जाएगी आपकी चतुष्फल की शेप हो जाएगी। और अगर ये वाली शेप कहूँ तो समतल त्रिकोणीय, ऐसे समतल त्रिकोणीय हो जाएगी। एक आपका Cl ऊपर बिठा दिया, एक Cl आपने नीचे बिठा दिया, तो त्रिकोणीय द्विपिरामिडी हो गई। अब बात करूं कि भाई एस एफ सिक्स की शेप कैसी होती है, तो एस एफ सिक्स में जो है ये S, ये F, ये F, ये F और ये F, ये F और ये F, कैसी शेप है भाई? अष्टफल की शेप है, है ना। इसकी ऑक्टाहेड्रल शेप भी कह सकते हैं इसको, अष्टफल की, है ना। इसमें आठ फलक पाए जाते हैं, अष्टफल की शेप हो जाएगी, ऑक्टाहेड्रल शेप आएगी इसकी। कैसे आएगी? Octahedral shape S F six की। I F seven की बात करें तो I F seven में जो है ये आई है, ये F, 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 ये तो हो गए पंचभुजीय पेंटागोनल, और एक एफ ऊपर और एक नीचे, मतलब पांचों फ्लोरीन जो है आयोडीन से ऐसे जुड़े हुए हैं और एक फ्लोरीन ऊपर है और एक नीचे है, तो पंचभुजी द्विपिरामिड, एक पिरामिड ऊपर बनेगा, एक पिरामिड नीचे बनेगा। तो मेरे हिसाब से आपको जो है ये बेसिक चीज हो गई। अब अपन चलते हैं एडवांस में कि भाई इन मॉलिक्यूल पे आप जो है आपको आप खुद एक्सपेरिमेंट करना कि क्या ऐसे कुछ एग्जाम्पल आ जाए एग्जाम में अपने, चाहे एच एस टी टी हो या फिर रीट हो या फिर जो भी आप सेट देने जा रहे हो, कोई भी एग्जाम हो, तो उसमें मैं हाइब्रिडाइजेशन कैसे बताऊंगा। चलिए बात करें, ठीक है। देखिए अब बताइए, अब अब बातें मेन मुद्दे पर, एग्जाम्पल आपके सामने हाजिर है। मैंने बताया था sigma bond lone pair plus sigma bond count two आ रहा है, एस पी थ्री आ रहा है, एस पी टू फोर आ रहा है, एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन फाइव आ रहा है, एस पी थ्री डी हो गया, सिक्स आ रहा है, S P three D two हो गया, सेवन आ रहा है, S P three D three hybridization हो गया। ओके, अब मैं यहाँ पर आपको इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखना तो समझाऊंगा नहीं, क्योंकि ये लेवल है आपका एच एस टी ई टी का, तो हम थोड़ा डायरेक्ट आपको मालूम होना चाहिए कि किसके वैलेंसी शेल में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं। कार्बन के वैलेंसी शेल में भैया चार इलेक्ट्रॉन है, एक दो तीन चार। ओके, यहाँ पर सिग्मा बॉन्ड बन रहा है, पाई बॉन्ड बन रहा है, सिग्मा बॉन्ड पाई बॉन्ड, तो सिग्मा बॉन्ड ही काउंट करना है। तो सी ओ टू में कौन सा हाइब्रिडाइजेशन है, जल्दी से बोलो भैया। सी ओ टू में एस पी हाइब्रिडाइजेशन होगा। ओके, सी ओ टू में कार्बन पर क्या बोलेंगे भाई, एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन होगा। यहां पर इस पर कौन सा, इस पर भी एस पी और इस पर भी एस पी। भाई साहब इधर सिग्मा बॉन्ड है, इधर सिग्मा बॉन्ड है, तो ये कार्बन दो सिग्मा बॉन्ड से घिरा हुआ तो इस एस पी, बाकी तो पाई बॉन्ड को तो संकरण में पार्टिसिपेट करना ही नहीं है। मेरी बात समझे? ऐसे ही चलो आगे बढ़ते हैं। C H three plus methyl carbocation, कौन सा हाइब्रिडाइजेशन इस पर, एस पी टू। क्या कहूंगा, एस पी टू। भाई साहब जो है आपके पास समय नहीं है, कोई बच्चे जो एच एस टी ई टी के एग्जाम के लिए अगर सोचते होंगे ऑफलाइन क्लास जाएं, दिन भर बैठेंगे पढ़ेंगे, तो उतना टाइम नहीं है, वीडियो देखिएगा और इतना फास्ट कोर्स कवर कीजिएगा, चाहो तो आप वीडियो स्पीड में देखिएगा और अपने कोर्स को कवर कीजिएगा।
sp2, भाई साहब इसमें सिग्मा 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 कौन सा हाइब्रिडाइजेशन है, sp2। H2O में बता ही दिया है sp3 hybridisation है। अब भाई साहब आयोडीन, आयोडीन के वैलेंसी शेल में कितने इलेक्ट्रॉन है भैया? आयोडीन इसको सेंट्रल एटम इस पर देख रहे हैं अपन, और इस पर हाइब्रिडाइजेशन कौन सा आ रहा है, sp3 आ रहा है। कौन सा आ रहा है, sp3। भाई साहब आयोडीन के वैलेंसी शेल में जो इलेक्ट्रॉन होते हैं, बताऊं मैं, बताना तो पड़ेगा ही, हमारा काम है। चलो आयोडीन है भाई, आयोडीन जो है, आयोडीन के वैलेंसी शेल में भाया इलेक्ट्रॉन होवे सात, five S two, five S two, five P five configuration होता है इसका, तो सात इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो एक दो तीन चार पाँच छः, और भाया एक इलेक्ट्रॉन और थो तो वो निकल गयो, तो इसके ऊपर आ गयो प्लस चार्ज। ओके, तो यहाँ पे एक आयोडीन यहाँ पर है और एक आयोडीन यहाँ पर है, ठीक है, ये आयोडीन और ये। अब इसके पास कितने लोन पेयर बॉन्ड पेयर है भैया? ये एक लोन पेयर, ये एक ये है, एक बॉन्ड पेयर ये, एक वो, तो यो कितना रहा चार। हाइब्रिडाइजेशन कौन सा होगा, sp3। यहाँ पर जिसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज, या फिर इसी को मैं ऐसे भी बताऊं तो भी चलेगा कि आई, फिर ये आई और फिर ये आई और फिर यो बता दी दो प्लस, ई पे हाइब्रिडाइजेशन कौन सो है, sp3 hybridisation है। क्लियर है? हाँ साहब। अब बात करें नेक्स्ट, करें बात आगे PCl5। PCl5 में फास्फोरस सेंट्रल एटम है भाई, और फास्फोरस अगर सेंट्रल एटम है तो ये लिया मैंने फास्फोरस, फास्फोरस के वैलेंसी शेल में पांच इलेक्ट्रॉन होते हैं और पांचों जो है क्या बना रहे हैं, एक एक इलेक्ट्रॉन किसका, क्लोरीन के साथ में साझेदारी करके पांच सिग्मा बॉन्ड बन रहे हैं। तो भाई साहब इस पर जो है sp3d hybridisation होगा। अब भाई SF4 पर भी sp3 hybridisation कैसे है, तो ढूंढो सल्फर को। सल्फर जो है, सल्फर के पास छह इलेक्ट्रॉन होते हैं वैलेंसी शेल में, जिसमें से ये चार फ्लोरीन के साथ में, चार इलेक्ट्रॉन तो फ्लोरीन के साथ में बॉन्डिंग बना रहे हैं, और एक लोन पेयर भाई साहब के पास बचा हुआ, तो एक दो तीन चार पाँच, जब भी पांच योग आए तो क्या बताओगे आपके sp3d hybridisation हो रहा। ओके, अब SF6 की बात करें, sp3d2, SF6, okay SF6, तो आ, ये है S, ये S, ये F, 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 यो F ने यो F, छह योग आ रहा है भाई साहब, sp3d2 hybridisation होगा। क्लियर है? आगे बढ़े, sp3d hybridisation. अभी तो बहुत आपके पूरे माइंड के पूरे कलपुर्जे खुल जाएंगे, इसका, इसकी जो है मैं एक्सरसाइज भी करवाने वाला हूं आगे। चलिए भाई साहब, IF7 की तो बता ही दिया था, सभी बॉन्ड हो, ये है आयोडीन भाया पंचभुजी पेंटागोनल बाईपिरामिडल की शेप वेगा।
ये तो पंचभुजी हो गई, और एक फ्लोरीन तो तल के ऊपर और एक जो भी नीचे। चलिए X C F six I F seven हो गया भैया। हाँ, एस एफ सिक्स का, एस एफ सिक्स का बता दिया था, आई सी एल फोर माइनस का नहीं बताया था भाई। तो क्या है भाई, आयोडीन के पास कितने इलेक्ट्रॉन है वैलेंसी शेल में? सात, यो है आयोडीन। ई के पास कितना इलेक्ट्रॉन है? सात इलेक्ट्रॉन है भैया। तो सात इलेक्ट्रॉन में थी चार इलेक्ट्रॉन तो क्लोरीन के साथ बॉन्ड फॉर्मेशन कर लेगा, एक दो तीन चार, बचे कितने? पाँच छः। ओके भैया, एक इलेक्ट्रॉन यो सातवो है ने एक इलेक्ट्रॉन और ने घेची ली दो तो यो माइनस हो गयो, आयोडीन के ऊपर माइनस लाग रही है, तो यो जो है टोटल जो है भाई साहब एक दो तीन चार पाँच छः S P three D two hybridization होगा। ऐसे एस एफ सिक्स में एक जीनान डाई हेक्साफ्लोराइड, जीनान के वैलेंसी शेल में कितने इलेक्ट्रॉन है? आठ। तो भाई साहब ये जीनान है, जीनान के वैलेंसी शेल में five S two five P six configuration होता है भाई साहब। तो इसमें से आठ इलेक्ट्रॉन में से एक लोन पेयर तो इके पास रही गयो है ने बाकी फ्लोरीन, ठीक है, बाकी फ्लोरीन। तो एक दो तीन चार पाँच छः सात, योग कितना रहा? सात। कौन सा हाइब्रिडाइजेशन है? एस पी थ्री डी थ्री, एक लोन पेयर भी है इसके पास, ठीक है। इसीलिए एक्स सी एफ सिक्स की आकृति कैसी होती है? विकृत अष्टफलकीय, डिस्टॉर्टेड ऑक्टाहेड्रल शेप होती है एक्स सी एफ सिक्स की। अगर यहाँ पे सभी जो है बॉन्ड पेयर होते तो रेगुलर होती इसकी शेप, अष्टफलकीय होती, ऑक्टाहेड्रल शेप होती है। चलिए अब मैंने इतना सारा बताया, अब आपके सामने हाजिर हैं कुछ एग्जाम्पल्स हाजिर हैं और इन एग्जाम्पल्स से मैं आपको हाइब्रिडाइजेशन बताना है। सेंट्रल एटम को ढूंढो, पकड़ो उसको, दौड़ो उसके पीछे, दौड़ेंगे भाई। सी ओ थ्री टू माइनस, कौन सा हाइब्रिडाइजेशन है सी ओ थ्री टू माइनस में कार्बन के ऊपर? जल्दी से बताओ, कमेंट से कीजिएगा, ठीक है। सी ओ थ्री टू माइनस में कौन सा हाइब्रिडाइजेशन है? तो यो कार्बन है और यो डबल बॉन्ड ओ और यो ओ माइनस, यो ओ माइनस। कितने सिग्मा बॉन्ड बन रहे हैं भाया? हाँ यहाँ पे तीन सिग्मा बॉन्ड बन रहे हैं, तो एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन होगा यहाँ पर, एस पी टू लिखो यहाँ पर। S O four two minus, sulphur की वैलेंसी शेल में छह इलेक्ट्रॉन, यो है सल्फर, यो सल्फर बैठो है वैलेंसी शेल में छह इलेक्ट्रॉन, तो double bond O, double bond O, ये ओ माइनस और ये ओ। पाई बॉन्ड को काउंट करना नहीं है, संकरण की प्रक्रिया में भाग लेते नहीं है पाई बॉन्ड। तो सिग्मा बॉन्ड कितने? एक दो तीन चार, योग चार आना है, एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन है भैया। एस एफ फाइव, बताओ जल्दी से एस एफ फाइव में कौन सा हाइब्रिडाइजेशन होगा? एस एफ फाइव जल्दी से बताइए, एस एफ फाइव में कौन सा हाइब्रिडाइजेशन होगा? एस एफ फाइव लग गया है तो सल्फर के वैलेंसी शेल में कितने इलेक्ट्रॉन है? छः, भाया छः इलेक्ट्रॉन है। ओके, एक बाकी छः इलेक्ट्रॉन है तो छः इलेक्ट्रॉन होते तो एक इलेक्ट्रॉन जब निकल गया तो पॉजिटिव चार्ज लग गया। अब इसके पास कितने इलेक्ट्रॉन है वैलेंसी शेल में? सल्फर के पास पांच इलेक्ट्रॉन बचे, पांच बॉन्ड बना रहा फाइल फ्लोरीन के पास साथ में, और क्या करेगा ये बेचारा? कौन सा हाइब्रिडाइजेशन है? पांच है तो S P three D hybridization, S P three D hybridization. समझ में आया? ऐसे ही S O three two minus, ये सल्फर है, डबल बॉन्ड ओ, ओके, यो ओ माइनस और यो ओ माइनस, छह इलेक्ट्रॉन वे वे हैं इनके पास, कितने होते हैं यहाँ पर जो है छह इलेक्ट्रॉन है इसके पास, तो S O three two minus, यहाँ पे ऑक्सीजन पे नेगेटिव चार्ज ना कि सल्फर पर, तो एक और लोन पेयर ये रह गया, एक दो तीन चार पाँच छः, तो एक दो तीन चार, एस पी थ्री हाइब्रिडेशन होगा इसमें सल्फर पर, एस पी थ्री हाइब्रिडेशन। क्लियर है? अब देखते हैं आगे कुछ एग्जाम्पल और दे रखे हैं, तो ये एग्जाम्पल आप करना, मैंने आंसर तो दे दिए इनके सारे, है ना, कोई दिक्कत? ये देखना एग्जाम्पल्स, इनके एग्जाम्पल्स, इनके स्क्रीनशॉट लीजिएगा इसका, देखिएगा कि किस पर कौन सा हाइब्रिडेशन होगा। ये आपके लिए मैं छोड़ रहा हूँ प्रैक्टिस के लिए, है ना, किस पर कौन सा हाइब्रिडेशन होगा। पी सी एल फोर में S P three, P C L six minus में S P three D two, है ना। जैसे कि अपनों ने देखा था, पूछा जाता है अक्सर, भाई साहब सी एच थ्री प्लस का मैंने बताया था अभी, कौन सा हाइब्रिडेशन है सी एच थ्री प्लस में? तीन ही, तीन ही होंगे, सिग्मा बॉन्ड बन रहे हैं, तो एस पी टू हाइब्रिडेशन है। जबकि सी एच थ्री माइनस में एक ये जो माइनस लगा है ये लोन पेयर का काम कर रहा है, तो कितने हो गए? चार हो गए, तो इसमें कौन सा हाइब्रिडेशन हो गया? S P three, C H three plus में एस पी टू, और सी एच थ्री रेडिकल भाई इसमें कौन सा होगा हाइब्रिडेशन? तो इसमें हाइब्रिडेशन होगा सर एस पी टू हाइब्रिडेशन होगा साहब, एस पी टू हाइब्रिडेशन होगा, क्योंकि संकरण की प्रोसेस में lone pair bond pair count करते हैं। अगर तेरे पास अयुग्मित इलेक्ट्रॉन है, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, रेडिकल है, तो उससे हमको कोई लेना देना नहीं है, तो असंकरित ऑर्बिटल में रखना। ओके, तो ये कंडीशन होती है। तो इस पर एस पी टू है, यहाँ एस पी टू है, यहाँ एस पी थ्री है। पी सी एल सिक्स में एस पी थ्री हाइब्रिडेशन है। वेरी गुड, बहुत बढ़िया बात है। फास्फोरस के बाद गिन लो, काउंट कर लेना भाई कि कितने हो रहे हैं इसके पास लोन पेयर बॉन्ड पेयर। ठीक है, P C L six minus, इसमें एस पी हाइब्रिडेशन है, इसमें एस पी थ्री हाइब्रिडेशन है, यहाँ पर S P three D hybridization है। ठीक है, जीनॉन के पास कितने इलेक्ट्रॉन है भैया वैलेंसी शेल में? तो ये है लिया अपनों ने जीनॉन, और जीनान के पास एक्स ई एफ टू है, तो ये एफ है और ये एफ है। भैया कितने हैं, आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं ना, एक दो तीन लोन पेयर दो बॉन्ड पेयर, तो एक दो तीन चार पाँच, भैया पाँच योग आ रहा तो S P three D hybridization होगा। अगर मैं कहूँ X E O four xenon tetroxide में कौन सा संकरण होगा बताओगे? जीनान टेट्राऑक्साइड में जीनान के वैलेंसी शेल में जो है इलेक्ट्रॉन कितने हैं भैया, आठ इलेक्ट्रॉन हैं। कितने हैं, आठ, और दो दो इलेक्ट्रॉन एक एक ऑक्सीजन के साथ में बॉन्डिंग करेंगे, तो हर जगह सिग्मा और हर जगह पाई बॉन्ड बन रहा है। तो मैं ये कहूँगा कि चार सिग्मा बॉन्ड बनेंगे और चार सिग्मा बॉन्ड बनेंगे तो हाइब्रिडाइजेशन कौन सा है, एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन है। ओके, यहाँ पर इसमें भी आयोडीन की अगर आई माइनस की बात करें, शायद देख लिया आप ने, इसमें ये जो है कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, सात, तो एक दो तीन चार पाँच छः, और एक इलेक्ट्रॉन था और एक और जुड़ गया तो ये माइनस जुड़ गया यहाँ पर, तो कुल मिला के इसके पास जो है एक दो तीन चार पाँच, पाँच है, तो S P three D hybridization होगा। ऐसे ही ये इस मॉलिक्यूल में कौन कौन सा हाइब्रिडाइजेशन है, एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन है। कौन सा हाइब्रिडाइजेशन है, एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन है। <coughs> ऐसे कुछ एग्जाम्पल्स दे रखे हैं, देखिएगा आप और कमेंट्स कीजिएगा, बताइएगा आपको ये वीडियो कैसा लगा, आपके डाउट क्लियर्स हुए कि नहीं हुए। और संकरण से रिलेटेड जो बेसिक बातें हैं तो वो ग्यारहवीं बारहवीं के मैंने वीडियो बना रखे हैं, केमिकल बॉन्डिंग क्लास इलेवंथ के जो मैंने वीडियो बना रखी है केमिकल बॉन्डिंग वाली प्लेलिस्ट देखिएगा, वहाँ पर जो ग्यारहवीं वाले बच्चों को पढ़ाता हूँ तो वहाँ पर तो एक एक चीज़ इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखना पड़ता है, केंद्रीय परमाणु बताना पड़ता है, फिर लाइनें खींचनी पड़ती हैं, तो वहाँ पर बहुत स्लोली है, यहाँ पर फास्टली है। ओके, तो ये जो है डेमो क्लासेस चल रही है अभी, और अभी जो रेगुलर पढ़ना चाहते हैं वो हमारे कोर्स में ज्वाइन कर सकते हैं। उसके लिए मैं अपने मोबाइल नंबर जो है डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां पर आप व्हाट्सअप कीजिएगा, वहां पर आपको बैच कैसे ज्वाइन करना है उसके बारे में बता दिया जाएगा, जिससे कि आपको जो है जो आप एग्ज़ाम देने जा रहे हो एमपी टेट की केमिस्ट्री से, उसमें आपको काफ़ी कुछ बेनिफिट मिलेगा, आपके काफ़ी कुछ कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे। और अगर आपके कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे तो आप जहाँ पे भी जाओगे, जिस फील्ड में जाओगे, जहाँ पर पढ़ाओगे, आपको मज़ा आएगा, आनंद आएगा। चलिए साथियों, मिलेंगे फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ओके बाय, जय हिंद।